देश के कहीं राज्यों में इस समय गर्मी अपनी चरम पर है दिन बदिन तापमान बढ़ रहा है कहीं शहरों में तो तापमान 45 डिग्री सेल्सिस के पार जा पहुचा है राजानी दिल्ली में तो धूल और गर्मी ने आफत और जादा बढ़ा दी है इस बीच मौसम विभाग ने उत्तर भारते राज्यों में भीशन गर्मी तो दक्षिन भारते राज्यों में भारी बारिश का अलट जारी किया है आएमडी के मौसम पूर्वानुमान के मुताबिक 18 मई से पूर्वी शेत्र में हीट वेफ का असर पढ़ सकता है इसके साथ ये दक्षिन प्राइदुप्य भारत में तूफान, बिजली और तेज हवाओं के साथ बारिश के आसार बने हुए हैं मौसम विभाग ने दक्षिन पश्चिम मौनसून के 19 मई तक दक्षिन अंडमान सागर, दक्षिन पूर्व बंगाल की खाड़ी के कुछ शेत्रों और निकोबार दीपसमू में आगे बढ़ने की उमीद जताई है वही 19 मई के दौरान पश्चिमी राजुस्तान के अलग-अलग या कुछ हिस्सों में लूचलने की संभावना है इसके साथ ही पंज़ाब, दक्षिन हरियाना, उत्री मध्य प्रदेश, पूर्वी राजुस्तान, उत्तर प्रदेश और बिहार में भी लूचलने की संभावना जताई गई है राजानी दिल्ले की बात करे तो बीते दिन दिल्ली में बीशन गर्मी का प्रकोप रहा दिल्ली में आठ जगों पर पारा 45 डिग्री से उपर रहा मौसम विभाग के मुताबिक वीकेंड में दिल्ली में तापमान 45 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचने की संभावना जताई गई है दिल्ली में बढ़ते तापमान के पीछे की वज़ा सुष्क पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी हवाएं बताए गया है अगले 24 घंटे के मौसम के अगर बात करें तो सकायमिट वैदर ने तेलंगाना, तच्ये कननाटक, आंतरिक तमिलनाडू, केरल, लक्षदीप के कुछ हिस्सों, अंडमान और निकोबार दीपसमू में हलकी से मध्यम बारिश और गरच के साथ कुछ भरी बारिश होने की जताई है वहीं दक्षिन चतिसगर, दक्षिनी ओडिसा, तमिलनाडू, आंतरिक अनाटक, आंधर प्रदेश, सिक्कीम और अरुनांचर प्रदेश में हलकी से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है इसके अलावा पूर्वोतर भारत, विधर्ब, मराठावाडा, दक्षिन, मध् लगभग सुष्क हो सकता है और इन शेत्रों में तापमान बढ़ने के आसार है वहीं गुजरात, राजस्तान, पंजाब और हर्याना के कुछ हिस्सों में लूग की स्थिती बनी हुई है क्यार इस खबर में इतना हैं, देश पर में बदलते मौसम को लेकर आपकी क्याराई है आप हमें कमेंट सेक्षन में चरूर बताईए वीजियो अगर पसंद आया हो तो वीजियो को लाइक और शेयर करना ना भूले बाके देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहे है न्यूज नेशन का दिजिटल प्लाटफॉर्म